दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp चैनल पर। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे और अच्छे तरीके से आपकी पढ़ाई चल रही होगी, ठीक है। गर्मी बहुत है तो आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। अनावश्यक घर से बाहर ना निकलें और जितना अधिक से अधिक हो सके लिक्विड इंटेक लें, ठीक है। पानी ज़्यादा पिएं, खाना अगर आप एक बार को ना भी खाएं तो भी चलेगा, लेकिन पानी पीते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं, अ, वीडियो को। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बहुत महत्वपूर्ण चीज़ बताने जा रहा हूं मैं, इससे प्रश्न आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। मैं हर वीडियो में इसलिए बोलता हूं क्योंकि ये मेरा अनुभव रहा है। जो कोर टॉपिक होते हैं उन्हीं से प्रश्न बनता है, ठीक है। यूपी पीसीएस, यूपी ट्रिपल एस सी या किसी भी आयोग से जो प्रश्न बनते हैं, ये बहुत ही, अ, मतलब गूढ़ रहस्य है ये एक तरीके से, ठीक है। हर आदमी आपको नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है तीन साढ़े तीन साल का, मैं उसके हिसाब से बताता हूँ कि कहाँ से कैसे प्रश्न बनते हैं, ठीक है। और आप देखिएगा इन्हीं से प्रश्न आपको मिलेंगे, तो आप इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के बीच में, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इसमें ये ताबड़तोड़ रिवीजन वाला ये सीरीज है, ठीक है। इसी का ये इक्कीसवां पार्ट है, ठीक है। इसके पहले बीस पार्ट और भी आ चुके हैं, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। उसको देखेंगे तो आपको निश्चित तौर पर फ़ायदा ही मिलेगा, नुकसान नहीं होगा, आपका ज्ञान वर्धन ही होगा और आपको क्वेश्चंस उसके, उससे ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो इसको शुरू करते हैं वीडियो को, चलिए देखते हैं। इसमें क्या है, मैंने राज्यसभा और लोकसभा की सीटों स्टेट वाइज जो भी हैं उनके सीटों के बारे में मैंने इसमें जानकारी आपको मैं दे रहा हूँ। और ये पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है। ये एक प्रश्न आपको या तो डायरेक्टली मिलेगा या फिर मैचिंग में, लिस्टिंग में आएगा, ठीक है। तो देखिए, उत्तर प्रदेश में इकतीस है, महाराष्ट्र में उन्नीस है, तमिलनाडु में अट्ठारह है। ये राज्यसभा की सीटों की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। राज्यसभा की सीटों का उल्लेख अनु-, अनुसूची चार में इनकी बात करी गई है, ठीक है। अनुसूची चार में, ठीक है, या ये भी याद रखिएगा, अनुसूची चार में है ये राज्यसभा की सीटों के बारे में। तो इसमें, अ, उनका जो आवंटन है उसके बारे में। चलिए तो आगे देखते हैं। ये, ये हो गया, तमिलनाडु अट्ठारह हो गया, बिहार सोलह, पश्चिम बिहार और बंगाल, ऐसे याद रखिएगा एक साथ जो एक, अगर एक, एक ही नंबर है, जैसे अब ये सोलह सोलह, तो बिहार और पश्चिम बंगाल एक दूसरे के आजू बाजू में है, तो याद रखिए दोनों को बराबर है राज्यसभा की सीटें, ठीक है। अब जैसे कर्नाटक है बारह हो गया, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, इनको याद रखिए एक कॉम्बिनेशन में, इनका ग्यारह ग्यारह है, ठीक। उड़ीसा में दस है और राजस्थान में भी दस है, तो याद रखिएगा उड़ीसा राजस्थान दस हो गया, उधर मध्य, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात में ग्यारह हो गया, कर्नाटक में बारह हो गया, पश्चिम बंगाल और बिहार में सोलह सोलह सीटें हो गई। यूपी की तो सबसे ज़्यादा है तो वो याद ही रहती है, तो उसमें ज़्यादा कोई डाउट नहीं रहता है लोगों को। महाराष्ट्र उन्नीस और तमिलनाडु अट्ठारह, ठीक है। केरल में नौ है, पंजाब, असम, तेलंगाना, ये सात सात सीटें हैं, याद रखिएगा इसको, ठीक है। झारखंड में छः हैं, छत्तीसगढ़ में पाँच है, हरियाणा में पाँच है। जम्मू कश्मीर को मैंने अभी ये राउंड कर रखा है, वैसे पूछा नहीं जाएगा ये, क्योंकि अभी उस वहाँ पे जो ये चल रहा है ना अपना वहाँ पे परिसीमन आयोग अभी चल रहा है ना, तो वो परिसीमन करने के बाद सीटों का क्लियर कट पता चल जाएगा, लद्दाख भी ऐड हो जाएगा, तो वो सब चीज़ें देखी जाएंगी कैसे क्या होगा, तो उसको बाद में देखिए, वो अभी पूछा भी नहीं जाएगा। हिमाचल प्रदेश जो, जो स्टेट्स हैं ऑलरेडी, जिनके उसमें ऑलरेडी बनी हुई हैं सब, चूँकि अब उसमें परिसीमन आयोग चल रहा है काम, तो कुछ सीटें हो सकता है कम होंगी, ज़्यादा होंगी, तो इस तरीके से उसको बाद में देख लेंगे। फिलहाल उसको चार मैंने कर दिया है, अगर दिखता भी है कहीं चार दिखता है तो लगा दीजिएगा आप, ठीक है। हिमाचल प्रदेश तीन, उत्तराखंड तीन, नागालैंड एक, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, ये सब एक एक हैं, ठीक है, याद रखिएगा। दिल्ली में तीन है और पुदुचेरी में एक है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, इनको याद करिएगा आप, एक बार दो बार वीडियो देखेंगे तो आपको अच्छे तरीके से ये याद हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, लोकसभा की सीटों के बारे में हम देख लेते हैं। सर्वाधिक लोकसभा की सीटें कहाँ हैं? यूपी में है अस्सी, महाराष्ट्र अड़तालीस, पश्चिम बंगाल बयालीस, फोर्टी टू, ठीक है, forty eight, forty two, Tamil Nadu thirty nine, Madhya Pradesh twenty nine, Karnataka twenty eight, Gujarat twenty six, Rajasthan और आंध्र प्रदेश में सेम है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव, उड़ीसा में ट्वेंटी वन, केरल में ट्वेंटी, तेलंगाना में सेवनटीन, झारखंड में फोर्टीन, असम में फोर्टीन, पंजाब में थर्टीन, ठीक है। झारखंड और असम का सेम है, याद रखिएगा, चौदह चौदह सीटें हैं। पंजाब में तेरह, तेरह हैं, छत्तीसगढ़ में ग्यारह हैं, हरियाणा में दस, जम्मू कश्मीर का फिर से यहाँ पे देखिए, हो सकता है सीटें इधर थोड़ा सा चेंज हो, तो मैंने उसको ऐसे राउंड कर दिया है। उत्तराखंड में चार, हिमाचल में चार, उत्तराखंड, उत्तराखंड में पाँच है, हिमाचल में चार है, याद रखिएगा। मेघालय में दो, फिर उसके बाद ये नॉर्थ ईस्ट वाले में दो दो हैं, सिक्किम और ये नागालैंड मिजोरम को छोड़ करके, ठीक है। सिक्किम, नागालैंड, मिजोरम में एक एक है, बाकी त्रिपुरा, मणिपुर, गोवा, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, ये सब दो दो हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और संघीय क्षेत्र वालों को देख लीजिए, दिल्ली में सात है, पुदुचेरी में एक है, चंडीगढ़ में एक है, दादर नगर हवेली एक, अंडमान निकोबार एक, लक्षद्वीप एक, दमन दीव एक। दमन दीव और दादर नगर हवेली एक ही हो गया है अभी, तो ये दो मान के चलिए आप, एक साथ लिखा जाएगा तो दो हो जाएंगी, ठीक है। वैसे इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं इस तरीके से नहीं पूछे जाते, डायरेक्ट आपको इन्हीं में से मिल जाएगा प्रश्न, ठीक है। तो ये ताबड़तोड़ रिवीजन आप करते रहिए। अभी टाइम ऐसा है कि आपको सिर्फ रिवीजन ही करना है और कोर टॉपिक्स पर ध्यान ज़्यादा देना है, ठीक है। फोकस्ड एरिया कोर टॉपिक्स होने चाहिए, क्योंकि सब कुछ पढ़ने का टाइम नहीं है अभी, ठीक है। आप जो भी पढ़ें एकदम टू द पॉइंट पढ़ें, ठीक। तो इसको आप एक बार दो बार देखिए, मैं एक बार फिर से कहिए तो बता देता हूँ हिंदी में, ठीक है। उत्तर प्रदेश अस्सी, महाराष्ट्र अड़तालीस, पश्चिम बंगाल बयालीस, बिहार चालीस, तमिलनाडु उनतालीस, मध्य प्रदेश उनतीस, कर्नाटक अट्ठाईस, गुजरात छब्बीस, राजस्थान आंध्र प्रदेश पच्चीस, उड़ीसा 21, केरल में 20, तेलंगाना 17, झारखंड 14, असम 14, पंजाब 13, छत्तीसगढ़ 11, हरियाणा 10, जम्मू कश्मीर 6, उत्तराखंड 5, हिमाचल प्रदेश 4, मेघालय 2, अरुणाचल प्रदेश 2, गोवा 2, मणिपुर त्रिपुरा 2, सिक्किम नागालैंड मिजोरम 1, दिल्ली में 7 है, पुदुचेरी में 1 है, चंडीगढ़ में 1 है, दादरा नगर हवेली, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और दमन दीव सब में एक एक, ठीक है। तो इसको एक दो बार देखिए वीडियो को, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है ये, देखिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके, ठीक है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।